अमित जी जरा interglobe aviation का चार्ट खोलिएगा। इंटरेस्टिंग Morgan Stanley की रिपोर्ट, ओवरवेट, और अब जो टारगेट्स आ रहे हैं तीन हजार एक सौ छब्बीस रुपए के। इससे पहले टारगेट्स आए थे सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ के आसपास के, अब तीन हजार प्लस के टारगेट्स हैं। इनका कहना है सारे की अर्निंग ड्राइवर्स जो होते हैं वो सब इनके फेवर में। तो हम सब चर्चा कर ही चुके हैं कैसे एविएशन एज अ स्पेस के डायनामिक्स बदल रहे हैं, और इनका मानना है तैंतीस परसेंट का अपसाइड यहां से भी ये आउट परफॉर्मिंग स्टॉक दे सकता है। क्या कहते हैं, चार्ट्स को देख के मन कर रहा है ट्रेड बिड लेने का? ये तो लॉन्ग टर्म कॉल है उनका।
आशीष जी, स्टॉक में हमने काफी एक अच्छा खासा रनअप देखा, लेकिन पिछले दो से तीन सत्रों में हमने देखा इसमें Profit Booking है जिसने एक हॉल्ट अपना लिया twenty day exponential moving average में। कंफर्मेशन ट्रेंड का तभी आएगा जब कल का हाई जो कि लगभग 2370 का है, अगर उसके ऊपर स्टॉक कंसिस्टेंटली ट्रेड करता है तो मुझे लगता है अप ट्रेंड रिज्यूम हो सकता है वापस। तो 2370 के ऊपर कंडीशनल बाय है, टारगेट्स होंगे 24, 25 के और स्टॉप लॉस लगभग रखेंगे तेईस सौ पचास रुपए का।
Interglobe aviation fundamental buy idea था वो ब्रोकरेज का, लेकिन ये आ गया ट्रेडिंग के हिसाब से क्या समीकरण बैठ रहे हैं। आ, टाटा कंज्यूमर सतपुते साहब, कल हमने kamai ka adda में बहुत चर्चा भी करी थी इस स्टॉक की, कैसे समीकरण बदल रहे हैं। कल बहुत अच्छे मूव्स डिलीवर करे, पांच साढ़े पांच परसेंट तक का अपटेक था। क्या लग रहा है सर?
आशीष जी देखिए, टाटा कंज्यूमर में बेहद स्ट्रेंथ और मुझे याद है ये करीबन सेवन एटी आठ सौ के ट्रेजेक्टरी में था तब मैंने भी इसको बाय दिया था। मुझे लगता है यहाँ पे जो रैली है आशीष जी कहाँ थमेगी, मैं वही देख रहा था। इसको अगर आप वीकली चार्ट पे देखें तो मुझे लगता है नौ सौ तक की जगह है, वेराज अगर आप स्लाइटली देखें यहाँ पे तो ओवरबॉट है, तो ओवरबॉट में हल्कापन आ सकता है। एट सिक्सटी सिक्स का कल का क्लोज है, तो मुझे लगता है फ्रेश एंट्री आठ सौ पचास के आसपास मिले तो बेहतर होगा। स्टॉप लॉस होगा एट थर्टी फाइव का और सामने टारगेट सेट करें नाइन हंड्रेड प्लस का, तो मुझे लगता है मोमेंटम जारी रहेगा।
इस शो को खत्म करूं, दो इंपॉर्टेंट चीजें और बतानी है। आज कुछ इंपॉर्टेंट एक्स डे रिकॉर्ड डेट्स हैं। एक्स डेट है सबसे important, ex date record date दोनों ही आज हैं। टीसीएस की फाइनल डिविडेंड चौबीस रुपए, वो चौबीस रुपए का एडजस्टमेंट स्क्रीन पे प्ले आउट होगा, ध्यान रखिएगा। टीसीएस में वो एडजस्टमेंट आ रहा है, निफ्टी फिफ्टी का कॉन्स्टिट्यूएंट। दूसरा आजकल बहुत चर्चा में रहता है वरुण बेवरेजेस, वो जो स्टॉक स्प्लिट है उसकी एक्स डेट आज है। दस रुपए की फेस वैल्यू पांच रुपए में स्प्लिट हो रहा है, तो ये विभाजन आज एडजस्टेड स्टॉक आपको स्क्रीन पे नजर आएगा। और जो हमने चर्चा करी थी एफएनओ कर्व की, प्रोड्यूसर साहब ने वैसे दिखा दी थी स्क्रीन पे आपको, छह कौन से थे प्लस एक कौन सा जुड़ गया है। भेल, Manappuram, Delta Corp, India Bulls Housing Finance, IEX और इंडिया सीमेंट जस के तस एफएनओ कर्व में कंटिन्यू कर रहे हैं। नया इंक्लूजन जी का है, जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस। और जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस से याद आया, वो जो सेबी ने फैसला सुनाया था उसके अगेंस्ट में जी के प्रमोटर्स चंद्रा सर और पुनीत गोयनका साहब मूव कर रहे थे, सैट में आज हियरिंग लगी हुई है, तो ये स्टॉक वैसे ही रडार पे रहेगा।
लेकिन वो बैन में आ गया तो अब ट्रेड नहीं कर सकता।
<laughs>
<laughs>